लखनाव से शिवानी हमारे साथ स्वागत है शिवानी नमस्ते मैं जी नमस्कार मैं मेरे पेर में स्वाइल एरिया है तो उसके लिए कोई तीक क्या उमर है आपकी 34 अच्छा बच्चा नम देखो है तो बड़ा मुश्किल निसका अगर आप समझ जाएं तो और खतरनाग भी बहुत है और समझना बहुत जरूरी है जब तक आप समझे नहीं उसका यूज नहीं कर सकते आप समझ लिए आपने मेरी बात आप है लाइन पर देखे बच्चा एक आता है धतूरा सफेद ये जहर है बड़ा खतरनाग पॉईजन है धतूरा सफेद जरा सा ले लिजे दस बीस गिराम खरीद लिजे पचास गिराम खरीद लिजे और इसके ईसमझ लिजे खो आख आउला ले लिजे अबी जरूट के हिसाए इसका पॉड़र बना लिजे और एक चमच आउला और दो पीस इसके धतूरा सफेद के चबाएं और एक चमच आउला खाएं और धतूरा द्धतुरा स्पेद्धी ले लेना काला मत लेना वो और भी जयदा mal When और जया है समझें नहीं तो कोई भी इनस्था को इस्तमाल करें कोशिच ना करें इनताई खतरनाक जहर है यह तो यह आप 2 दो दाने बिलकुल यह जैसे होते हैं मिच के दाने और गरम पानी पिया करें पांच बार दिन में और एक महीने तक ले फिर हमें दुबारा कॉंटक करें हम से बात नहीं हो सके तो हमारी डॉक्टर को भी अपनी डिपोर्ट बता सकते हैं गुजराद से रंजीत हमारे साथ स्वागत है रंजीत है नमस्कार सवाल आपका अपनी इस जल के बढर से पार साल कहा बंडSt गळब का तो हमसे रंजीत है चाल को बजन नहीं उसाने का एंटी हट्य में आओज की एंगे चाली जाता है रहे है मैं ड़क्टर की बिदेयाद है और बजन भी नहीं उठाएं मेरी भी एक बात मान लें कि वेस्टर्ण टॉयलेट ये कुर्सी वाला हमारे घरों में नहीं हो तो हमें लगवा लेना चाहिए क्योंकि हर घर में एक मरीज ऐसा होता है और बस यह यह इतियात है अब आपको लेना है गॉन्सिया काला गॉन्द य यह मुश्किल से मिलता है नकली भी बहुत मिलता है असली लेना है रो मेटेरिल लेना पिसा पिसाए कोई दे तुम बना कर दो बिल्कु साव पिसाएने चाहिए विश्वास मत करो असली गॉन्सिया जो ब्राउन कलर का होता है और जायके में इतना कड़वा होता है कि अगर कुछ मीठा खाया आपकी जबान कड़वी रहेगी चाये दो दिन हो जाएं तो ये इसकी पहचान है ब्राउन से कलर का होता है गौंद काला कहते हैं या गौंद सिया कहते हैं इसे तो दो सो ग्राम खरीद ले और पाउडर बनाएं दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम पान में सोचता है कि मेरा दर्द कहां गया वजन नहीं उठाएं डॉक्टर की हिदायत पर अमल करें और आप कुछ रहें जी में सिर्सा से ही रीता हमारे साथ स्वागत है रीता आपका हां जी नहीं बोलिए हां जी नमस्कार हां जी मेरे को किंकें बोताती है उमर मेरी 40 साल है हा फिला जा जी खान सार रखता है जी बटा देखो छिक आने वाले को इस सवर्ट बहुत इहतियात करनी चाहिए और खटी चीज़े च्छोड़ देनी चाहिए गरम पानी पांच बार पीना चाहिए और इसका इलाज मस्तकिल ոोर पर कर लेना चाहिए हारदी तोर पर भी हलाज बताता हूं मस्तकिल तोर पर भी हलाज बताता और लेकिए आप लीजे आप लीजे अल्सि, उनाब और सपिस्तान, ए तीजिजे 100 गराम लें और 30 गराम इसमें पीपबल Mountains जो आपके किचन में गरम मसालों में लंबी-लंबी काली-काली पतली-पतली पाई जाती तीस गिराम मिलाके पाउडर बनाएं और इसमें एक चम्मच सुबा निहार मुझ खाया करें और गरम पानी पीएं पांच बार ये घरेले नुसका है वैसे इस वक्त हर शास को चाहे वो रोगी हो या निरोगी हो उसको एक दवा के बारे मैं बोलता हूँ क्योंकि ये इम्मुनिटी की दवा है जिसमें भी इम्मुनिटी है या नहीं है उसको एक खुराग ज़रूर खानी चाहिए ताकि हम जो इस वक्त माहौल चलना है पूरी भारत का ही नहीं बनकर पूरी दुनिया का एकसा वायरस का म हैं लेकिन एक खुराग जरूर खाएं माजून आर केर और जो लोग अच्छे हाला आते हैं वो सुबह शाम भी ले सकते हैं यह अंदर का सैनिटाइजर है इम्मूनिटी बूस्टर है इम्मूनिटी की दावा जरूर ले हर शखस ले चाहे एक रोटी कम खानी पड़े मजबू लेकिन यह अपनी हिफाज़त करना अपने आपको सुरक्षित करना अपने बुजर्गों को अपने घरवालों को सुरक्षित करना बेंतहा जरूरी है जी अगले कॉलर हैं जोदपूर से बहादूर सिंग हमारे साथ स्वागत है आपका हां जी बोली सवाल करी अपना और मेर सब्सक्राइब अमündeया कमर में जर्द हैu साथ साल होगे predictive कमर में तुमल्ट करते हैं और कमर में जर्द करती है और गर्दवत्र है Swizz पेंजेमी में देर्द को से अपनी अपनी आयू बताना चाहें तो बता दीजे और में पन्यinwork तो आपको मैंने जवाब दिया था जवाब तो मिला होगा मेरी मेरी और से आपको जवाब मिला होगा ना जी जी तो वही लीजेए आप और एक गिराम लेना आप समझे लें कोई-कोई गलती मेरी तो ये गाउन स्या जो है न ये बहुत खतरनाक है इसकी इससे दवाइं बनती है तो इसको एक दिन में आदा गिराम से ज्यादा नी ले सकते एक बार में और दिन में दो कोई खुलाक ले सकते लेकिन इसके बिश्रण के साथ आप एक गिराम सुबह एक गिराम शाम ले सकते यह आप शुरू करें थोड़ा सबर करें थोड़ा सयम रखें यह निसका खतम होते होते आपके सारे रोग हरना इसका काम है वगवान से मदद मागें और जमीन में ना खादी है अभी दस दिन पहले ही आपकी बात हुई है आपने नुस्के जाने थे और फिर से आपने कॉल किया तो थोड़ा सा आप सबर रखिए सयम रखिए क्योंकि दीरे-दीरे करके ही दर्श को रिलीव मिलता है एक दम से बिलकुल पाइदा नहीं मिलेगा ये कोई पेन किल आप लोग अपने हर एक रोग को जर से खत्म करना चाहते हैं तो चार से पांच महीने आपको देने होंगे देखे इतने बड़े-बड़े रोग आपको हो जाते हैं आप जीवन भर अगर दवाईयों का सेवन नहीं करना चाहते हैं तो आपको हर बात धियान में रखनी होग नमस्कार जी अदाव प्रॉब्लम यह कि मेरे पिता जी 67 यह उल्ड है उनको यूरीन में प्रॉब्लम होती है उर्ण रूपके आती है अभी नाश्ची काई दबाये हैं जिनके रिजल्ट बहुत अच्छे जिनको भी इस तरह की परिशानी ज्यादा उम्र में होती है वो एक नस्खा तो यह है कि आप एक आता है जैतून का एस्टेक एस्टेक कहते हैं रसायन को जैतून का एस्टेक किसे जैतून का नमक हम गाउं की जबान में कहते हैं यह ज़रा मुश्किल से मिलता है और यह ले लीज़े और कि डो चुटकी में जितना आए इस पानी मिलाकर रात को उने पिलाये करें और दिन में भी दे सकते हैं और शुरू करें आप देखेंगे कि एक दू दिन में फाइदा शुरू होगा और 100-200 ग्राम अगर आप ले लेंगे तो बहुत आसानी से उनको फाइदा होना मुम्किन है तो बिलकुल अविनाज जी फाइदा जरूर हो जाएगा लेकिन उसके अपना लीजेगा अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हेल्प लाइन नंबर पे काल कट हो गई है तो दर्श को प्रियास कीजिए अगर क्या पता आपकी कॉल लग जाए या फिर आप लोग लूप लाइन नंबर पे बी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं जहां पर हमारे एक्स्पर्टॉक्टर्स की एक पूरी टीम बैठी हुई है जो बहुत इत्मनान से आपकी की बातें उन से बहुत अराम से कर सकते हैं यहाँ पर समय का अभाव होता है किहां fat जल्दी जल्दी अपना सवाल कीजी और कॉप fairly किHHHH TJ कि निस्कर बहुत कीमती होते हैं ऑर आप परवीना में भी है जी परवीना जी सवाल आपका अलो बताईए बच्छा बताईए आज आज तो इनों ने भी सलाम का जवाब दे दिया बताईए श्कुर अल्लाह चाहिक इंशाब आपके आज बात पाई रहे जजा कर लाह बताईए बताईए क्या खिद्मत जी हुआ है मेरे उम्रव 14 साल है और मुझे वह वाहे डिशारिस्टी प्रॉब्लम है सफिर पानी शाधी हो गया आपकी थीक है जल्दी होने वाली है उसके साफ है पांच आशताल से वही फ्रावह है सफिर पानी की उसके ताशाथ है नजला जुकाम ये भी रहते हैं उसके बाद मैंने अल्डरासाउन करवाई थी तो उसमें से मितला पीपी ओडियू तो उसके साथ डाइजेशन भी खीफ नहीं है तो ज़्यादा परिस्टान हुगड़ पे वज़न से है कि इंसाब ठीक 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 खांसी नजला जुकाम के लिए बाकाइदा इलाज करिए इस वक्त ऐसे लोग बहुत तकलीफ में हैं जिनको ये वोते मुदाफियत कहते हैं हम लोग अर्दू में और हिंदी में कहते हैं रोग पिती रोदक शक्ति का कम होना और इम्यूनिटी को इंग्लिश कहते हैं इंग्लिश में कहते हैं इम्यूनिटी का कम होना तो इसके लिए माजून आरके लें पांच महीने लगा था सुबह एक चम्मच शाम एक चम्मच और इसमें गरम पानी पीना आपके लिए बहुत बहतर है और जो खुवातीन को महिल वगरा है इसके लिए आप एक दवा आती है कलोंजी का नमक कलोंजी का नमक यानि अस्टेक कलोंजी या रसायन कलोंजी कह सकते हैं आदा ग्राम आप पानी मिलाकर रोजाना एक बार पिया करें चंद खुराकें लेंगे तो आपका ये परिशाने भी ठीक होना मुम्किन है